Hello and welcome back to my channel my home and kitchen tips. Friends, video start करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस करना है, जिससे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने काफ़ी सारी क्लॉथ पिंस रखी हैं और आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि क्लॉथ पिंस को हम किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं अपने घर के दूसरे कामों में। यानी कि क्लॉथ पिंस का इस्तेमाल गीले कपड़ों को सुखाते वक्त उनको हैंग करने के लिए, होल्ड करने के लिए किया जाता है, बट इसके अलावा भी ये काफ़ी तरीके से हमारे लिए यूजफुल हैं। इस तरह की पिंस का इस्तेमाल करके हम रोज़मर्रा की कई सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, कुछ क्रिएटिव चीज़ें भी इनसे तैयार कर सकते हैं। तो आज मैं आपको आठ तरीके बताने जा रही हूँ जहाँ पर आप इस तरह की क्लॉथ पिंस का यूज कर सकते हैं। इस तरह की पिंस आपको प्लास्टिक में, एल्यूमिनियम में या फिर लकड़ी में भी मिल जाएंगी। तो जैसे भी पिंस आपके पास अवेलेबल हैं आप उनका यूज़ कर सकते हैं। वैसे भी ये 20 से 25 रुपए में एक पैकेट आ जाता है, तो बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो आप इस तरह के दो तीन पैकेट्स लेके रख सकते हैं घर में और कई तरीके से यूज कर सकते हैं। ये देखिए, फर्स्ट यूज मैं आपको बता रही हूँ। इस तरह से जब हम कील लगाते हैं दीवार में तो बहुत बार चांस होता है कि कील हमारे उंगली पर लग जाती है, चोट लग जाती है। तो इस तरीके से आपने कील को पकड़ना है क्लॉथ पिन से और उसके बाद आप इजीली इसे लगा सकते हैं दीवार में और आपके उंगली पर चोट लगने का कोई डर नहीं रहेगा। ये पिन कील को अच्छे से होल्ड कर पाती है और आप इजीली दीवार में कील लगा सकते हैं इस क्लॉथ पिन की हेल्प से। तो ये था फर्स्ट यूज। अब मैं बताने जा रही हूँ आपको सेकंड इस्तेमाल। तो इसके लिए आप एक हैंगर ले सकते हैं इस तरह का प्लास्टिक का और इसके ऊपर आप इस तरीके से क्लॉथ पिन्स को पेस्ट कर सकते हैं, चिपका सकते हैं। एक साइड में ग्लू लगा दिया है मैंने, ग्लू गन का यूज़ कर रही हूँ। आप फेविबॉन्ड का यूज़ करके या फिर फेविस्टिक का यूज़ करके भी इसको चिपका सकते हैं। ये देखिए, पहले आप दोनों कॉर्नर्स पर पिंस को चिपका लें इस तरीके से और उसके बाद आप बीच में पिंस को पेस्ट कर लें इक्वल गैप रखते हुए। आप चाहें तो पिंस को हैंगर से बांध भी सकते हैं मोटे धागे का या फिर ऊन का इस्तेमाल करके। इस तरीके से इसे पूरा तैयार कर लेंगे और एक बार फिर से ग्लू लगा देंगे ताकि ये अच्छे से स्टक हो जाए। इस तरीके से ये हमारा एक स्मॉल क्लॉथ हैंगर बनकर तैयार हो गया है। तो आप दो तीन हैंगर्स इस तरह के बना के रख सकते हैं और अपने घर के छोटे कपड़ों को आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। वार्डरोब में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है या फिर छोटे गीले कपड़े को सुखाने के लिए भी इनका यूज किया जा सकता है। इस तरह के कपड़े सॉक्स हैं, हैंकीज हैं और छोटे बच्चों के कपड़े होते हैं तो उनको आप इस तरीके से लगा सकते हैं पिंस के अंदर और उनको सुखाने के लिए आप डाल सकते हैं।
इस तरीके से छोटे कपड़े काफ़ी आसानी से सूख जाते हैं और गुम भी नहीं होते हैं, इधर उधर गुम हो जाते हैं छोटे बच्चों के कपड़े। तो एक बहुत अच्छा तरीका है, आप इस तरह के ऑर्गेनाइजर्स तैयार कर सकते हैं और उसके बाद आप इसे स्टोर भी आसानी से कर सकते हैं। जो राउंड वाला एक ऑर्गेनाइज़र आता है उसमें काफ़ी दिक्कत होती है उसको रखने में, बट ये आसानी से स्टोर किए जा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मेरे पास हैं ये ईयरफोन्स। ईयरफोन्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए भी क्लॉथ पिन का यूज किया जा सकता है। इस तरीके से आपने इसको लगाना है पिन के अंदर और उसके बाद आप एक्स्ट्रा जो वायर है उसे लपेट दें इसके ऊपर इस तरीके से हल्के हाथ से, और जो पिन है उसको भी आप इस तरीके से फंसा दें इसके अंदर और इसके बाद आप इसे किसी भी ड्रॉअर में रख सकते हैं इजीली और इसे आसानी से निकाला जा सकता है। ये देखिए कितना आसान है इसको निकालना और ये उलझेगी भी नहीं और सेफ़ रहेगी। तो इस तरीके से आप क्लॉथ पिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जितने भी ईयरफोन्स आपके पास हैं आप उनको इस तरीके से रख सकते हैं। जिस ड्रॉअर में भी आप ईयरफोन्स को स्टोर करते हैं वहाँ पर आप दो चार इस तरह के क्लॉथ पिन्स रखिए और जब भी आपको ज़रूरत हो आप ईयरफोन्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए क्लॉथ पिन्स का यूज कर सकते हैं। ये देखिए मोबाइल फ़ोन स्टैंड भी बनाया जा सकता है क्लॉथ पिन्स का यूज करके। इस तरीके से सेट करना है आपने बस। ये देखिए मोबाइल के साइड में इस तरीके से आपने फोर क्लॉथ पिन्स को यूज करना है और उसके बाद आप आसानी से यूट्यूब वगैरह वॉच करना चाहते हैं तो देख सकते हैं। ये देखिए पीछे की तरफ जो पिन्स लगाई हैं वो मैंने वायर के अंदर लगाई हैं और इस तरीके से आप मोबाइल को सेट कर सकते हैं और जब ज़रूरत ना हो तो पिन्स को निकाल कर रखा जा सकता है। तो ये भी एक तरीका है क्लॉथ पिन्स को यूज़ करने का। और अब आप देख सकते हैं मेरे पास दो कांटा चम्मच है और मैंने एक क्लॉथ पिन ली है। इस तरह की स्पून्स भी ले सकते हैं, सेम साइज़ की होनी चाहिए और इस तरीके से इसे सेट कर सकते हैं आप। इस टाइप से यूज़ करना है इसे। तो इसे सेट करने के लिए आप किसी धागे का यूज़ कर सकते हैं। धागे को डबल कीजिए और इस तरीके से आप इसे टाई कर लीजिए। इसके ऊपर आप इसे रोल करते जाइए, अच्छे से आपने लपेटना है और टाइटली नोट लगानी है इसमें। तो इस तरीके से आप एक टोंग तैयार कर सकते हैं घर पर ही। ये देखिए टाइटली नॉट लगा दें इसमें और एक्स्ट्रा थ्रेड हो उसको कट कर दें। दोनों साइड में आपने इसी तरीके से बांधना है कांटे चम्मच को। ये देखिए, ये देख सकते हैं एक टोंग तैयार हो गया है और मैं आपको दिखा देती हूँ इसकी ग्रिप कितनी अच्छी है। बहुत अच्छे से ये चीज़ों को होल्ड कर सकता है। कोई भी गर्म चीज़ आपने उठानी है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
गर्म तवे से आपने कोई चीज़ उठानी है, जैसे कि टिक्की वगैरह को पलटना है तो उसके लिए बहुत अच्छा है। बॉयल्ड एग्स को निकालने के लिए, बॉयल्ड पटेटोज़ को निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो आप घर पर ही इस तरह का टोंग तैयार कर सकते हैं सिर्फ दो मिनट के अंदर क्लॉथ पिन का इस्तेमाल करके। और आप यहाँ पर फोक की जगह पर स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। आपको अपने किचन में भी आठ दस क्लॉथ पिन्स रखनी चाहिए, वो आपके काफ़ी काम आ सकती हैं, क्योंकि किचन में हमारे पास इस तरह के कई सारे पैकेट्स होते हैं। हर पैकेट के सामान को कंटेनर में स्टोर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इस तरह से बहुत सारे कंटेनर्स हमारे पास इकट्ठे हो जाते हैं। तो हम कई बार आधा सामान यूज करते हैं और उसके बाद जो बचा हुआ सामान है किसी भी पैकेट के अंदर वो ख़राब हो जाता है। तो उसे बचाने के लिए आप इस तरह की क्लॉथ पिन्स का यूज कर सकते हैं। अगर आपको आधे पैकेट का इस्तेमाल करना है तो जितना सामान चाहिए आप उतना निकाल लें और उसके बाद ये जो पैकेट है इसको तीन चार फोल्ड करने हैं आपने इस तरीके से और इसे सिक्योर कर दें क्लॉथ पिन की हेल्प से। इस तरीके से दो क्लॉथ पिन आप इस पर लगा सकते हैं। अब इसके अंदर का सामान सेफ़ रहेगा और बिल्कुल भी इसके अंदर डस्ट या फिर मॉइस्चर नहीं जाएगा। आप इसे किसी भी ड्रॉर में स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरीके से क्लॉथ पिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकती हैं आपके किचन में। चिप्स के पैकेट को भी इसी तरीके से सिक्योर किया जा सकता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे वायर्स निकले हुए हैं जो कि बिल्कुल भी ऑर्गेनाइज नहीं दिख रहे हैं। तो इनको भी आप इस तरीके से सेट कर सकते हैं, सारे वायर्स को एक जगह इकट्ठा कर सकते हैं क्लॉथ पिन की हेल्प से। बिखरे हुए वायर्स को सेट करने के लिए भी क्लॉथ पिन का इस्तेमाल किया जा सकता है। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कर्टन है, बार-बार उड़ रहा है यहाँ से, तो इसको भी आप सेट कर सकते हैं क्लॉथ पिन की हेल्प से। तो इसे अच्छे से सेट कर लें और इस तरीके से इसे पकड़ना है बिल्कुल पास-पास से, और एक क्लॉथ पिन लगा सकते हैं आप पीछे की तरफ से। इस तरीके से अगर कोई कर्टन बार-बार इधर-उधर होता है तो ऐसा नहीं होगा, वो सेट रहेगा अपनी जगह पर। तो इस तरीके से कर्टन्स को सेट करने के लिए भी हम क्लॉथ पिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनके अलावा क्लॉथ पिन्स का इस्तेमाल करके कुछ क्रिएटिव चीज़ें भी तैयार की जा सकती हैं, तो वो मैं अपने आने वाले वीडियोज में आपके साथ शेयर करूंगी। गीले कपड़ों को होल्ड करने के अलावा भी कई तरीके से क्लॉथ पिन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आज के वीडियो में मैंने आपको आठ तरीके बताए हैं जिसमें मैंने क्लॉथ पिन्स का यूज किया है। अगर इनके अलावा आपको भी कुछ आइडियाज़ पता है जहां पर आप क्लॉथ पिन्स का यूज कर सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। आपके आइडियाज़ किसी और के भी काम आ सकते हैं तो ज़रूर लिख करके बताएं। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो, उम्मीद है पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं व्हाट्सएप, ट्विटर या फिर फेसबुक पर।
वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कुछ भी पूछना चाहते हैं या फिर आपके पास कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो जो कि रिलेटेड था क्लॉथ पिन से। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.